कि किसी भी अब्जेक्ट पे इलेक्ट्रिक चार्ज का पता लगाने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है उसका नाम के गोल्ड लिफ इलेक्ट्रोस्कोप देखो यह दिखने में कैसा होगा तो इसके अंदर जैसे मालों यह ग्लास का एक जार है और इसके है जो हमने से अटेस्ट कर दिया ताकि उपरवाला जो सर्फेस एरिया थोड़ा सा ज्यादा रहे यहां पर गोल्ड की बनीवी दो पत्ली पत्ली पत्तिया लटकी रहती है इनको यूज करने का रिजन यह है क्योंकि गोल्ड क्या होता है एक तो जब उसको आप पतला करते ह हो तो टूरता नहीं उसकी स्ट्रेंच ज्यादा होती है और एक दूसरी प्रोपर्टी यह है कि यह कंड़क्टर होता है तो हमको कोई ऐसा कंड़क्टिंग मैट कंड़क्टिंग मैटरील चाहिए था जो जिसको हम पतला कर सके जिसकी पतली लीव्ज बन सके ताकि हलकी रहे यह मैटरल वाइर है और यह गॉल्ड है यह भी मैटर नदर क्या होते हैं बहुत सारे फ्री लैक्ट्रों निद गूंते रहेंगे क्योंकि एटम से तो फ्री हो गए और उनके पास थोड़ी बहुत एनर्जी नॉर्मल टेंप्रेचर पे तो वह रेंडम लिगुम रहे कोई उपर जा रहा है कोई नीची आ रहा है इसलिए नेट चार्ज वायर की उपर आपको कितना दिखेगा जीरो दिखेगा इस पर कोई च बाइटम पर पॉजिटिव चार्ज भीतोंगा तो वायर के अंदर जो जिस एटम से एलेक्ट्रोन निकला उसके उपर पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रोन उसके अंदर एक पर्टिवलर डिरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं इसलिए करंट प्रेडू हो रहा है लेकिन उसके अंदर वो एटम्स भी आ जिनसे वो फ्री वेट थे उसी वाइर के अंतर नहें देरें तो उन एटम्स के उपर पॉस्टरि चार्ज उत नहीं होता ठीक है अब मालो किसी object पे electric charge है और आपको उसका पता लगाना है तो क्या करेंगे तो उसको इसके पास में लेके आएंगे मालो यह possibly charge road है और इस पे हमको charge का पता लगाना है तो क्या करेंगे इस charge road को हम इस device के पास में लेके आते हैं अब हमको पता है कि इस wire के अंदर और इस in gold leaves के बहुत सारे free electrons है और वो free electrons क्या है नेगिटिवली चार्ज होंगे तो वो क्या करेंगे इस पॉस्टिवड चार्ज की तरफ attract होंगे attract होंगे तो उपर वाले सिरे पे आके कठ्था हो जाएंगे मतलब यहां पर इस वायर के जाहेगा लीक की उपर इसकी उपर आपका ऊपरंटी यह जो चार्ज है यह तब टाकी रहेगा जब तक्ये चार्ज उब्जेक्ट इसके पास पर रखा अगर आप चार्ज औबजेक्ट को हटा लोगे तो यह वापस से लेक्ट्रोन रेंडम ली घूमने लग जाएंगे और यह चार्ज गायब हो जाएगा इस वाले चार्ज को हम बोलते हैं इंड्यूस्ट चार्ज कौन सब्सक्राइब इंड्यूस्ट चार्ज वह चार्ज होता है जो किसी चार्ज पासमें जब तक पासमें रहेगा तब तक वह यहां पर इंडियूच रहाए जहां नेगेटीव च प्टनी सब्सक्राइब ठीक है अब यह जो लिफ्जैन कि उपर क्या देख रहां कि सेम टाइप का चार्ज आ रहे हैं और सेम टाइप का चाच आइगा तो यह कि एक द्थी और चली आती तो मतलब यह हैं कि जो आपजेक्टoser हम पास मिले हैं उसकी उपर इलेक्ट्रिक चार्ज ए अचाबर इस यहां पसको मिलता तो इसां छार्य का लगा तो पता नहीं लगता कि पॉजिटिव चार्ज है या नेगेटिव चार्ज लेगा है इसका नहीं सब्सक्राइब पर और अगर तो आपने पहले से इसको यह जो डिवाइस से चार्ज कर रख है इसको कुछ रोड को और वालेघ्श रहेंगी अब यह जो पॉस्ट्वी चार्ज रोड की ऊपर होगा यह आपको पता भी होना चाहिए कि इसके उपर positive charge है और उसके वज़े से leaves के हैं diverge हो रही है अब अगर मैं इसके पास में positively charge road लेक्किया हूँगा suppose करो इस wire के उपर क्या है और leaves के उपर क्या है शुरू से पहले से positive charge है पहले तो हमने electrically neutral लिया था लेकिन अभी क्या है इन leaves के उपर और इस device के उपर मतलब इसके उपर कौन से charge है positive पहले से positive charge है इस पूरे device के उपर positive charge है अब मैं क्या कर रहा हूँ यह positively पॉजिटिव ली चार्ज रोड इसके पास में लेक्षा रहो यह क्या करेगी इलेक्ट्रॉन को अट्रेक्ट करेंगी तो फ्री लेक्ट्रों अगर उपर आएंगे तो उपर पॉस्ट्व चार्ज कर जाएगा थोड़ा सा कैंसिल और निच वाले सिरे पे थोड़ा सा और ज्य पॉस्ट्य चार्ज ने पराइड करते ज्सके पॉस्टुट्य चार्ज घूर्ड पासमें करें में तो होंगी समझ मैं रहा है मतलब इन में जो रिपल्शन था वह पहले ज़्यादा था और अगर कुछ सब्सक्राइब तो इस तरीके से आप चार्ज की नेचर का पता लगा सकतो लेकिन उसकी लिए आपको पहले से पता होना चाहिए कि इस वायर की उपर या इस डिवाइस की उपर कौन सा चार्ज है क्योंकि उसकी हेल्प से हम इस पर जो चार्ज उसको डिफाइन कर सकते हैं कि यह किस टाइप की चार्ज रोड पास में आई होगी यह समझ में क्या तो नॉर्मली तो आप ऐसे लिखोगे अगर स्पेशल कंडिशन की बात नहीं करें तो हम यह बोलेंगे कि जो गोल्ड इफ चार्ज है यह नहीं है